हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको इस वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि दोस्तों आप अपार आईडी का जो फॉर्म है, इस फॉर्म को आप कैसे भर सकते हो। दोस्तों अपार आईडी फॉर्म भरना बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। मैं यहाँ पे आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी दूंगा, तो वीडियो के साथ पूरा आपको बने रहना है। सबसे पहले दोस्तों ये फॉर्म आपको मिलेगा, ये फॉर्म उनके लिए है जिनकी आयु जो है अठारह साल से अठारह मतलब जिनकी एज अठारह साल से कम है, उनके लिए ये फॉर्म है। तो सबसे पहले ऊपर में दोस्तों यहाँ पे ना कक्षा लिख दीजिएगा, जो भी क्लास में आप पढ़ते हो कक्षा का नाम, कक्षा फाइव, और रोल नंबर जो होगा आपका रोल नंबर, वो रोल नंबर ऊपर आप लिख दीजिएगा, ठीक। रोल नंबर जो जितना भी होगा वो लिख लीजिएगा। तो जो भी कक्षा में कौन सी क्लास में पढ़ते हो कक्षा का नाम और जितना रोल नंबर है आपका वो, दो चीज़। अब मैं एक एग्जांपल ले लेता हूँ। मेरा एक भतीजा का नाम है, जस्ट एग्जांपल के तौर पे नाम है उसका अंशु कुमार, ठीक है। और अंशु की माँ का नाम है ममता देवी, ठीक है। जस्ट एग्जाम्पल ले रहा हूँ, ये एक उदाहरण के तौर पे मैं बस एग्जाम्पल ले रहा हूँ। तो ये फॉर्म जो है, मान लीजिए मुझे अंशु के लिए फॉर्म भरना है, मुझे अंशु के लिए अपार आईडी बनानी है। तो अब मैं बताता हूँ फॉर्म कैसे भरना है, ठीक है। ये हो गया मेरा भतीजा और ये ये अंशु की माँ, ठीक है, जस्ट, ठीक है, ममता देवी, एक बच्चा हो गया, ठीक है। तो विद्यालय का नाम जो हो जाएगा, तो अंशु का जो स्कूल होगा, स्कूल का नाम यहाँ पे लिखेंगे। जैसे अंशु जो स्कूल में पढ़ता है उसका नाम है राजकीय विद्यालय, तो इस तरह से लिखेंगे राजकीय विद्यालय। जस्ट एग्जाम्पल ले रहा हूँ, सारा नाम, स्कूल का नाम और जो भी डिटेल्स है सब एग्जाम्पल के तौर पे ले रहा हूँ, उदाहरण के तौर पे, ठीक है। सहमति प्रदाता का नाम में होगा माता या पिता का नाम, तो माता का नाम क्या था, ममता देवी था, तो यहाँ पे लिख देंगे ममता देवी, ठीक है दोस्तों। उसके बाद यहाँ पे नाबालिग विद्यार्थी का नाम में यहाँ पे लिख देंगे अंशु कुमार, ठीक है, क्योंकि अंशु का ही हमें बनाना है अपार आईडी, ठीक ना, तो अंशु कुमार लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पे हम बात करें पहचान पत्र का नाम का, तो यहाँ पे पहचान पत्र के तौर पे अंशु कुमार का कौन सा आप डॉक्यूमेंट दे रहा हूँ मैं अपार आईडी बनाने के लिए, तो आधार कार्ड दे रहा हूँ, तो यहाँ पे पहचान पत्र का नाम लिख दूंगा आधार कार्ड, ठीक है। उसके बाद मैं बात करूँ पहचान पत्र की संख्या की, तो दोस्तों यहाँ पे पहचान पत्र की संख्या जो आपका आधार कार्ड नंबर हो जाएगा वो आपकी पहचान पत्र संख्या हो जाएगी। तो अंशु का आधार कार्ड का नंबर ही आपका पहचान पत्र का संख्या। समझा मैंने क्या, आप लोगों ने आई होप समझ लिया होगा। जैसे कि मुझे अंशु कुमार के नाम से एक अंशु कुमार के नाम से मुझे बनानी है अपार आईडी, तो उसके लिए उसका अंशु का विद्यालय का नाम हो गया, लिख दिया मैंने, ठीक है। अंशु के सहमति प्रदाता का नाम में उनकी माता का नाम, ठीक है, यहाँ पे जैसे यहाँ पे लिखा हूँ ममता देवी। फिर यहाँ पे विद्या नाबालिग विद्यार्थी में अंशु कुमार, और पहचान पत्र की संख्या में आधार कार्ड, पहचान पत्र का नाम कौन सा डॉक्यूमेंट में दूंगा, इसके साथ कौन सा फोटोकॉपी दूंगा, तो आधार कार्ड दूंगा, तो आधार कार्ड लिख दिया हूँ, आधार कार्ड का नंबर यहाँ पे लिख देना है। इसके बाद हम नीचे बात करें तो यहाँ पे सबसे नीचे आना है और यहाँ पे हस्ताक्षर के तौर पे यहाँ पे अंशु की माँ का सिग्नेचर होगा, यानी कि अंशु की माँ का नाम क्या था, ममता देवी था। जस्ट एग्जांपल जो उदाहरण मैंने लिया था, तो यहाँ पे जो ममता जी होंगी ये यहाँ पे साइन कर देंगी, ऐसे जो भी उनका साइन जैसे भी होता है वो साइन कर देंगी। जस्ट उदाहरण दे रहा हूँ मैं यहाँ पे, मैं किसी का ये फॉर्म भर नहीं रहा, ठीक ना। जो डेट होगा किस दिन ये फॉर्म भरे हो, आज है मान के चलो चार दिसंबर, तो हम चार दिसंबर 2024 लिख देंगे। और यहाँ पे भौतिकी स्थान तो स्कूल जहाँ पे जो है मान के चलो कोई गांव ले लेता हूँ बासोबार, ठीक है। ये एग्जाम्पल बासोबेर जो एग्जाम्पल गांव का नाम जहाँ पे जिसका स्कूल है, मान लो अंशु का स्कूल जहाँ पे है, जिस स्थान पे वो बासोबार है, तो यहाँ पे बासोबार मैंने लिख दिया है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे प्रधान जो भी स्कूल के हेड मास्टर होंगे या जो भी शिक्षक होंगे उनका नाम यहाँ पे आ जाएगा और फिर से अंशु का नाम यहाँ पे हो जाएगा, अंशु कुमार, ठीक है, विद्यार्थी का नाम में। और फिर नीचे यहाँ पे जो है आ, फिर से तिथि लिखनी होगी, जैसे कि यहाँ पे फॉर्म भर रहा हूँ चार बा, चार बारह चार दिसंबर 2024 को, तो यहाँ चार बारह दो हज़ार चौबीस लिख देंगे। और यहाँ पे जो हेडमास्टर या जो भी स्कूल का टीचर होगा ये यहाँ पे साइन कर देगा। तो इस तरह से आप अपार अपार आईडी बनाने के लिए इस फॉर्म को आप भर सकते हैं। और इस तरह से आप अपनी अपार आईडी अपने स्कूल में जो ये फॉर्म है जहाँ पे आपको जमा करना है आप जमा कर दीजिएगा। और आधार कार्ड की फ़ोटो कॉपी के साथ दोस्तों आपको जमा करना होगा। और इस तरह से आप अपार आईडी जो है वो आप अपनी बना सकते हैं अपने बच्चों की, ठीक है। तो ये बहुत सिंपल प्रोसेस है और ये अपार आईडी सभी के लिए सभी को बनाना अनिवार्य हो गया है। जो भी स्टूडेंट है, जो भी छात्र हैं, उनको सभी को बनाना अनिवार्य हो गया है। ये आप ऑनलाइन डिजी लॉकर ऐप के माध्यम से भी बना सकते हैं और ऑफलाइन भी बना सकते हैं। ऑफलाइन इस फॉर्म को भर करके भी आप अपनी अपार आईडी जो है वो आप बना सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों डिजी लॉकर ऐप में आप तब बना पाएंगे जब आपका आधार कार्ड, जो बच्चे का आधार कार्ड होगा उसका साथ मोबाइल नंबर लिंक होगा, तभी डिजी लॉकर ऐप से बनेगा। या जो खास करके कॉलेज स्टूडेंट हैं वो बिल्कुल बना सकते हैं डिजी लॉकर ऐप के माध्यम से, उनके लिए कोई भी परेशानी नहीं होगी। उनका आधार कार्ड में मोबाइल नंबर वगैरह लिंक अपडेट होगा ज़्यादातर स्टूडेंट्स का, तो उनके लिए कोई परेशानी वाली बात नहीं होगी। तो I hope आपको वीडियो क्लियर हो गई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और किसी भी प्रकार की क्वेरीज या पूछताछ के लिए कमेंट कर दीजिएगा।